आप देख रहे हैं प्रेस कॉंफरेंस दिबांग के साथ। इस प्रेस कॉंफरेंस में महमान से पूछा जाएगा हर जरूरी सवार। उनकी खूबियां बहुत हैं इसलिए उम्मीदें बहुत जगाते हैं लेकिन हर बार जैसे अंत में जाकर कहीं न कहीं कुछ चूख हो जाती है बीजेपी में हैं वहां भी अकेले अनूठे सुब्रामन्यम स्वामी स्वामी जी आप शो में आए आपको बहुत-बहुत स्वाग नहीं है इस सरकार देश के लिए हानी है गिरा सकता तुम गिरा होंगा बेबाग बयानों के लिए मश्चूर सुब्रामन्यम स्वामी बीजेपी के नेता और चिन तक हैं दुनिया भर में उनकी पहचान एक प्रफेसर और अर्थ शास्त्री के रूप में भी है 75 साल के हो चुके सुब्रामन्यम स्वामी जेपी आंदोलन के जमाने से राजनीत में है जेपी से खासे प्रभावित रहे स्वामी उनके आंदोलन में भी शामिल रहे थे बताते हैं कि एमर्जंसी के दौरान सुब्रमन्यम स्वामी ने पुलिस से बचने के लिए सिख का भेश धर लिया था सुब्रमन्यम स्वामी जनता पार्टी के संस्थापकों में रहे हैं और साल 1990 से लेकर 2013 तक इसके अध्यक्ष रहे 1990 में चंद्शेखर सरकार में स्वामी वानिज और कानून मंत्रे भी बनाए गए सुब्रमन्यम स्वामी दो बार राज्य सभा और तीन बार लोक सभा के लिए विच्चुने जा चुके हैं 2013 में स्वामी ने जनता पार्टी का विलाए बीजेपी में कर दिया और तब से वो बीजेपी में ही है कभी नरेंद्र मोदी के पियम मुमिदबार के जबरदा समर्थक रहे स्वामी अपने दीखे बयानों से पार्टी और सरकार को कई बार मुश्किल में डाल चुके हैं चाहे पाकिस्तान का मसला हो या पुणः फिल्म सनस्थान या फिर राम मंदेर हर मुद्दे पर स्वामी बोलते हैं यो तो हम करने वाले नहीं हैं पर उन्तों वो करेंगे तो उनका पिछले बार दो टुकरा किया इस बार चाल टुकरा कर देंगे वो तो नकसलाइट लोग हैं उनको तो निकाल देना चाहिए MTII से राम मंदिर तो बनना ही है राम सेतु का काम हो गया यौन शोशन में जेल में बंध कथित आध्यात्मिक गुरू आसा राम के लिए कोट में पैरवी करके भी स्वामी विवातों में रहे सुप्रमन्यम स्वामी का जन्म 1949 में चन्नई के नाहिलापोर में हुआ था सुब्रमन्यम स्वामी के पिता सीता राम सुब्रमन्यम एक बेरोक्रेट थे सुब्रमन्यम स्वामी ने दिल्ली के हिंदू कॉलेज से मैथेमेटिक्स में आउनर्स की डिग्रे ली कोलकता से स्टाटिस्टिक्स में मास्टर्स किया और हावर्ड इन्वर्सिटी से अर्थ शास्त्र में PST की उच्छ शिक्षा हासिल करने के बाद सुब्रमन्यम स्वामी ने पढ़ाई लिखाई को ही अपना करियर बनाया कई साल वो हावर्ड इन्वर्सिटी में अर्थ शास्त्र के प्रोफेसर रहे भारत लोटने के बाद IIT दिल्ली में 20 साल से भी ज्यादा समय तक उन्होंने पढ़ाया सुब्रमन्निम स्वामी ही वो शक्स है जो टूजी घोटाले को देश के सामने लाए काले धन के खिलाब भी सुब्रमन्निम स्वामी ने लंबी लड़ाई लड़ी है सोनिया, राहुल गांदी और जैललीता पर व्रष्टाचार के आरोब कोड तक ले जाने वाले शक्स भी सुब्रमन्निम स्वामी ही है स्वामी जी बहुत सारी पुराणी आपकी तस्वीरें देख रहे थे यह बताई कि जिस तरह से आप हैं आप ऐसे हैं क्यों मैं लोग कहते हैं कि रिद होते हैं टेंशन से और जो नर्वसनेस आती है मैं तो दूसरे लोग को टेंशन देता हूं तो मुझे उसलिए कोई प्रभाव मेरे स्वस्थपर नहीं होता है मतलब आपकी थेओरी कि हर चीज नहीं लेनी कम से कम टेंशन देनी है लेनी नहीं है बिलकुल यही मेरा काम है टेंशन देना सबको टेंशन देना क्योंकि वो दूसरे लोग गलत काम कर रहे हैं तो उनको टेंशन देना आजकल तो ऐसा है कि जो गलत काम करते हैं वो आपको टेंशन में डाल देते हैं, डरा देते हैं हम डरते नहीं हैं और उनको उल्टा उनको डरा देते हैं पर इसमें दूसरों के देने के चक्कर में कई बार आप अपनों को भी टेंशन दे देते हैं कि गट जोड है उस गट जोड में लोग समझने कि वह गए तो यहां भी आ जाएंगे पर आप ये मानते हैं कि आप अपनों को भी टेंशन कभी कभी दे देते हैं हाँ क्योंकि उनको पता नहीं है कि मैं उनका भी नाम नहीं कभी लूँगा या उनके उपर केस नहीं जिदाजी आप पूछे अपना स्वाल जाएं तो अग्रेजी में कहते हैं बंडल ओफ कॉंट्रडिक्शन पिरोधा भास की पोटली बिल्कुल नजर आती है आप आरेसे विचार धारा करीब समझे जाते हैं लेकिन चंशेकर जी समाजवादी आपके बड़े अच्छे नेत से चीनी आपने मिलाई कि बिल्कुल उनका जीवान आप अगले 10-15 साथ के लिए कड़वा कर देते हैं तो ऐसा क्यों है कि जिससे आप हाथ मिलाते हैं अगला स्टप होता है कि उनका जड़ खोद देते हैं कि हर के तो कारण तो ही जवाब लंबा हो जाएगा तो मैं संक्ष होता है उसको याद रखते हैं जो मेरे साथ अन्याय हुआ या धोका हुआ है उसको निया याद करते हैं जैसे सोनिया गांदी जैलता को हमने चाई पिला करके उनके कहने पर मैंने बीजेपी गवर्मन्ट को गिराया गिराने के बाद सोनिया गांदी ने भाजपाई से समच होगए तो यह तो करना है उसमें सिरफ मैं इसा नहीं हूँ आप आप जानते हैं कि सोनिया गांदी ने गुज्राल के सरकार को गीराई थी यह कहकर कि करना नी दी नwatch उनकी पती की हतिया कि बाद में उनके साथ घड़ बंदन कर ली तो उनको कोई पूछता नहीं है पर उन तो पता नहीं क्यों मुझे ही छोटी-छोटी बातों में सब पूछते रहते हैं स्वामज जी बताहिए कि आप कई के एक तो टोपिया पहन लेते हैं आप जब चाहें तो आप बड़े अच्छे प्रोफेसर बन जाते हैं हावर्ड में जितने भी लोग बता रहे हैं कि बहुत ही आप प्रतिवाशाली प्रोफेसर है हावर्ड में फिर आप नेता बन जाते हैं ये अगर मैं आपसे पूछू कि ये जो सरकार है मौजूदा सरकार अब तक जिस तरह से मोधी सरकार ने काम किया है उसको आप कैसे आखत परसनालिटी नहीं होती तो हमें ये जो मोबिलाइजेशन हम कर पाए नहीं कर सकते थे लेकिन मोडी की परसनालिटी अखेला हमें जिताया नहीं ब्रश्टाचार के विरुद में जो अभियान छेडी गई थी वो उससे कांगरस का नाम खराब हुआ वो एक और भी पहलू है जी और हिंदुत्व के कारण कई जगाओं में लोग जाती से उपर उठकर वोट दी जैसे यूपी में किया तो इन तीनों के लिए जहां तक ब्रश्टाचार का विरोध करना है या हिंदुत्व के को आगे बढ़ाना है उसमें हम पीछे पड़े हैं हमारी सरकार जादा तर वो गवननेंस पर जोड़ दी है और उसमें जितने लोगों को मिला कर ले जा सकते हैं उसके लिए प्रयास की है परन्तु वो प्रयास मेरी राए में सफल नहीं हुआ है परन्तु उसका आंखिरी हिसाब जब लेंगे जब थोड़ा समय बीच जाए तो मुसीलिए मैंने जलिए रातका पोचे अपने सवाल जी डाक्टर स्वामी आपका घर वापसी बीजे पी में जब आपकी पार्टी विले का विले हो गया बीजे पी में वो काफी उचसा काफी उच्छा से हुआ था तो जब मोदी की सरकार और आप मोदी जी के एक ठोस समर्थ तक भी थे तो मोदी जी की सरकार जब बनी तो आपको मंत्री मंदल में शामिल ना करने से आपको खफा हुआ और अगर आप आज वित मंत्री होते तो आपकी क्या प्रायोरिटी होती आप एकॉनिमी को कैसे सीधा करते जो इस अभी जिसकी हालात बहुत अच्छी नहीं है ने मुझे अभी भ को मुझे में डालूंगा जो जिनको जनको बतानी के लिए उसको कहते हैं एक कद्ध है उन्होंने बताया पिर हुआ नहीं बाद में अनेक कारण दी गए एक कारण दी आगया कि सरकार चलाने के लिए स्वामी को बाहर रखना ज़रूरी है क्योंकि विपक्ष की मदद की कि आप जितना अच्छा उन से वियवार करेंगे उतना बुरा वो आप से के साथ वियवार करेंगे पर उन्तों इसमें मेरा कोई खौफ हुआ या कोई विरोध हुआ या गृना हुई वो बात सही नहीं है क्योंकि मैदान तो बहुत है और जो मैं कर रहा हूं बरश्टाचार क के लिए प्रचार कर रहा हूं इससे मेरी पॉपिलारिटी आज एक डेड़ साल के पहले के तुलना में तो चार-पांच गुना ज्यादा होगा और ये थोड़े मोटे संखेत तो ट्विटर में भी पता लग जाती है जो मेरी सवाहिंग की संख्या वो पेपर में कम आता है पर दो बड़े काम जो आप करते हैं पहला लोगों को उत्साहित करने के लिए इंकम टैक्स को बालिश करता है कोई इंकम टैक्स नहीं होगा नो इंकम टैक्स क्प्लीट अपर तो ये तो अच्छा नारा हो सकता है मुझे वितमंत्री बनाओ कोई इंकम टैक्स नहीं होगा किसी पर नारा नहीं, मैं करके दिखा सकता हूँ. पैसा कहां से आता पर जो दो लाक करोड घाटा होगी उस कारण से, वो एक स्पेक्ट्रम के निलाम से बिल सकती है, और हर साल पहले दो 2G का कर सकते हैं, दूसरे साल 3G का कर सकते हैं, चौता साल 4G का कर सकते हैं, तो इसमें कोई और कोईला का भी निलाम होने वाला उसमें भी बहुत ज़्यादा मिलेगी तो पैसा की कमी नहीं है तो इस प्रकार से एक है दूसरा है कि मेरी राय में जो हमारी देश में इंटरेस्ट रेट्स हैं वो देखें दुनिया के तुलना में कितना ज़्यादा है अम हमारी देश में 12 परसंट से कम नहीं 18 परसंट भी जाती है कई किसान लोग हत्या करते हैं क्योंकि उनको 25 परसंट देना होता है तो इस परकार से जिससे लोगों को खड़ा करने के जो कदम है वो उठाऊंगा वो आज उसका उस रास्ते में नहीं जारे हैं यह जो यह जो आ अच्छी जगह से वहां पर आए आप उनसे भी लड़ लिए यह आपने वाच्पईजी के खिलाफ उन दिनों बयान दिये कई बातों पर अब गलत से बोलते हैं इन्होंने का कि अब घर वापसी हुई मैंने तो नहीं जनसंग छोड़ा जनसंग का विले जनता पार्टी में अपनाई जिससे मुझे कोई संब्द नहीं था जिस दिन हिंदुत्व के रास्ते पर सरसंग चालक सुदर्शन जी ने कहा कि हम दुबारा चलने वाले हैं उस दिन हम दुबारा शामिल हो गए इस सवाल पर मैं आपसे दुबारा इस पर पूछूँगा राज किशोड़ी हुआ है लेकिन आपको लगता है कि दिशा ठीक है यदि नहीं है तो कहां क्या कमी रह गई और एक सवाल फिर से वही दोर आ रहा हूं कि आपने अगर होते तो अभी क्या करते दिशा तो ठीक नहीं है क्योंकि जेटली तो वकील है उनको एकनामिक्स को तो कुछ पता ही नही है यह जो हिंदू हिंदुस्तान के जो कमियां हैं शक्ति हैं उसको ध्यान में रखकर जो कदम उठानी चाहिए वो इस प्रकार होंगे आज भी आज भी मैं कहता हूं कि इंकम टैक्स को बबलिश करो एक उत्सा आएगी जिस कारण से लोग उस पैसा को बचत करेंगे बचत स पूंजी होगी पूंजी से ग्रोड बढ़ेगी इसी प्रकार से हमारी देश में जो नदियां हैं उनका एक ग्रिड बनाएंगे तो इतनी एंप्लाइमेंट जेनरेट होगी इंफ्रास्ट्रक्चर पर हमने बोला तो बहुत है योजना तो बनाईए बरन तो अभी तक कुछ क्रियानवित नहीं हुआ इसी प्रकार से हमें प्राजेक्स करनी चाहिए दो बातों के लिए एक लोगों को लोगों की बचत बढ़ानी चाहिए दूसरा व्याज जो है इसको कम करना चाहिए और तीसरा रोजगार पैदा करना चाहिए ये तीन चीज करनी चाहिए स्वामी जी मुझे थोड़े आपने शुरू में हैरान कर दिया आपने का कि मुझे वज़े नहीं मालूम ऐसा बहुत कम है कि सुबनामन्यम स्वामी को किसी चीज़ की वज़े न मालूम हो और दो नाम थे देखी आपका नाम था एक अरुन शोरी का नाम था दोनों कहीं दिखाई नहीं दे रहे हैं मैं तो आपके चैनल में दिखाई दे रहा हूँ देश भर में दिखाई दे रहा हूँ पर दोनों वितमंत्री की दौर में थे तो अईसा क्या हुआ कि ये रहे गए मैं दौर में नहीं था दोनों का नाम था नाम तो आप तो बता रहें आपको बताया भी गया हां बताया भी गया था परण तो हो गया कारण क्या मैंने मैं यदि प्रयास करता तो पता लग जाता मैंने प्रयास ने किया क्यों क्योंकि मैं प्रागभधा पे विश्वास करता हूं कोई अच्छा कारण होगा जिसके जो नेता हैं जो हिंदु वादी हैं या सुनेशी वाले हैं आरेसेस ते कभी इतना क्योंकि आरेसेस तो बड़ा डॉमिनेट करता है बीजेपी में फिर भी कभी और गडवन्दन की भी जब जर्वत हुई तो आपको वित्तबंत्री जोड़ें प्रिदानमंत्री पत के लिए गड़बंदन में आप ज़्यादा लोगों को साथ ले सकते थे आपको कभी आरेसेस दे क्यों प्रोजेक्ट किया खाली आपको यूज करती है और फिर फेक देती है यह तो आपका निश्कर्श है मेरा नहीं है पहले तो मैं आरेसेस के सदसे नी कभी रहा लेकिन उनके साथ निकर्ट्जा के साथ और असने के साथ हमने बहुत où से काम की और जैसे नानाजी थे यह दत्व पंठंग्डी थे मुर्ब पिन पिंगले थे मादरै ते मधरौ सिंध्या मादरौू मुखले थे इन सब का हमारे असने होनी के नहीं हम इतने दूर आए कि हम 5 बार पांच ब तो बार तो उनका प्रवेश करने में इन लोगों की मदद के कारण में पार्लिमेंट में आया। लेकिन मेरी लड़ाई जरूर सेधानतिक ग्रूप से बाचपाई से हुई थी और उस कारण से ये फैसला हुआ था 1980 में कि मैं जन्तापाटी में बना रहूंगा और वो बीजेपी चलाएंगे और 1904 में शंकराचारिया के गिरिफ्तारी होनी के बाद तय हुआ कि मैं अब विले के लिए रास्ता बना हूँ और फिर उसमें थोड़ा समय लगा और बन गया पर स्वामी जी आपको नहीं लग तक कभी उम्मीद करें कि आप रधान मंत्री बनें अब बने रहते तो वाचपेई जी आपको लगता है कि अगर आप बीजेपी में खासतार पर जवाब आए अगर आप बने रहते तो वाचपेई जी अडवानी जी उसके बाद तो आप भी ते अगर आप बने रहते तो आप अप अनुसाशन में रहते थोड़ा धैरे रखते तो यह काम हो सकता आप सबसे वरिश नेता होते यह जो आप जो नेता दिखाई दे रहें उस जमाने में तो कोई उनमें से था भी देखे यह तो एक अनुमान लगानी की सवाल है उस समय मैं जो सिधान्त अपनाए गया था उससे हम बड़े दुखी थे पहले तो हम यह भी नहीं चाहते थे कि जन्तापाटी के विले हो जन्तापाटी में अब जन्संग का विले जन्तापाटी में हो होने के बाद फिर उसको घटक के रूप में चलाना ये भी घलत था और बाद में संग के साथ बैस होने के बाद ही बाला साब देवरस थे उस समय यह तैव हुआ था यह कोई मैंने कोई जड़ से ऐलान नहीं किया और यह जरूर मैंने कहा था कि जो हिंदुत्व के जो विश हैं जैसे कैलाश मांसरोर का रास्ता खुलवाना या मराम मंदिर पर बोलना ये सारी चीजों पर तो हमारी सिधान्त में तो कोई फरक नहीं आई और जिस दिन यह लगा कि अब जिन लोगों ने मेरा विरोध किया वो सब चले गए थे तब हम बीजेपी से मिले करनी अगर मै खोड़ा सा देर टिके रहते तो कोई रोक नहीं सकता था आपको आज ये ये भाव आपको कर आपका भी बैट के ये तो एक कल्पना की बात है कि क्या परिस्तिती हो जाती है मैं जानता हूं कई अच्छे लोग वहां टिक ने पाई रहकर अब गोईंदाचारिया को हटाने क क्या बात थी और दतोबन ठेंगरी को किया बात थी तो मुझे अंदर रहते हुए उनके साथ रहते हुए मुझे पता है और मेरे जैसे वेक्ति जो सहधानतिक तोर पर इने के स्पष्टबादी है तो उसके लिए तो जब लिपापोती होने लगती है और सेकुलर बनने के लिए एक पागलपन शुरू हो जाती है तो फिर हमें तो फिट करना मुश्किल हो जाती है तो मैं तो कोई कम नहीं कमाया हूँ मैं तो सीनय मोस्ट मिनिस्टर था उस समय मैं चाहता था तो चंदरशेकर के जगह मैं खुद बनता क्यूंकि राजीव गांधी तो मुझे चाहते थे वरन तो मैं समझता था कि चंदरशेकर बनना ठीक होगा और मेरे लिए अभी यह समय न जगड़ा हुई पसात रहे और नरसी मरा उसे दोस्ती पूरी अमांत तक थी अब एक दो लोगों के साथ हमारी जगड़ा होगी तो उसके मूलबूत कारण है सोनिया गांधी से क्यों जगड़ा हुई है उसमें है उसकारण है चुनाम से पहले आपने बड़ी बात की जगड़ा है इस मेंसे कोई एक रास्ता भी अपनी सरकार नहीं अभी तक अपनाया नहीं मैंने प्रदान मंदी को चिठी लिख कर भी करता है कि यह चार रास्ते एक रास्ता है जो मुचल एसिस्टेंस पैक्ट से जो तो एक फुटकर में ही ला सकते हैं दूसरा है कि जो जर जिन्होंने बैंकों की जो स्विजरलेंड बैंक के जो अधिकारी थे उनके ब्रांचेज में जैसे वाशिंग्टन में उनको गिरिफतार करके धंका करके उन्होंने सारी ली और चौथा है जो युनाइटिड नेशन्स का दो हजार पांच का एक प्रस्ताव है जिसमें आप र गदाफी यह लिबिया का और मार्कोस फिलिपीन का अकाउंट से वापिस आए तो रास्ते तो हैं अभी तक इमेंसे कोई रास्ता नहीं अपनाया गया जो रास्ते बताए जा रहा है उसमें कोई दम नहीं है तो पार्टी नहीं आसान रास्ता क्यों चुना कह दिया कि यह ज पार्टी में तो नहीं कहा ना अभी पार्टी का नैशनल एक्जेक्टिव होगा तो सवाल जरूर आएगा कि काला धन कब वापस आएगा राम मंदिर कब बनेगा यह सारी चीदें बत्र आएगी चलिए आपने पिछले दिनों एक बात कही वो एक बार सुन लेते है तो तो क्या है मा बेटा हो को एक है दो है क्या फरक पड़ता है एक ही परिवार का बाहर तो नहीं बन रहा है नरसी मराव उने परिवार के बाहर बन गया तो क्या हलत किया उसका तो इसलिए परिवार के लोग बनेंगे क्या हमें तो परिवार के लोग बनेंगे क्या हमें त कि पूट परवाने के लिए फूट करने के लिए कुछ कर रहे हैं ज़रूर कर रहे हैं तो कब तक उसका असर दिखाई देगा है मैं समझता हूँ कि असर डेड़ साल में होना चाहिए पड़ी संक्या में होनी चाहिए या ऐसे ही एक दो लोग को लाने से कोई फाइदा नहीं है वैसे तो एक दो कई लोग आए हैं जैसे हो विकर हर्याना से कई लोग आए हैं यूपी से कई लोग आए हैं वैसा नहीं एक सि अपने माँ बेटे का जिकर किया है और आपने खासके राहूल गांदी पे काफी थीखी आलोचना किया है आपके ट्विटर में आप कई सारे बाताओं हो बाते हो भाते हो एक्जाक्ली लेकिन राहूल की जो इमेज मेकोवर जो हुआ अब पिछले 6-7 महिनों से दिखाई दे रहा है आकरामिक रवाईया पार्लिमेंट में पार्लिमेंट के बहार और एक एक कंसिस्टेंट अप्रोच जो रहा है उससे आप अपनी राय में कुछ परिवर्तन ला रहे हैं क्या राहुल के बारे में ने इसको उसकी जो इमेज गिरी पिछले चुनाव में उसके थोड़े पहले उसको वो कभी रिकावर ने कर सकते हैं क्योंकि उनका मूल क्या है कोई कि यान नहीं है कोई पड़ाई नहीं है कोई सिधान्त नहीं है और अडिकुलेशन काफी शार्प फॉकस्ट रहे हैं मुझे ऐसा नहीं लगता है मुझे लगता कि पब्लिक में इसकी असर जरू इल्टा जाती है और अभी उसकी अद्यक्ष ना बनने कर कारण है कि उत्व प्रदेश में चार-पांच सीट से ज्यादा नहीं मिलने वाली है और उस डर में उनको देक्ष बनाने के लिए टाल दिया है यह बताई कि अब ट्विटर पर इतने हमलावर क्यों हो जाते हैं हम क्या क्या लिग देते हैं उसमें तो कानून के दैरे में तो है अभी तक किसी न नहीं डाला हमारे उपर तो आप दाएरे ने ने जरता डालती है तो हार जाते हैं हर बार आती है तो आपको चुकि आप प्रोफेसर हैं राजनीती देखी है राहूल को देखा उनकी पिताजी को भी देखा है अगर एक आपको उनको राय देनी हो राहूल गांधी को तबका आया है बहुत राष्टवादी है और उसका वो कभी यानि उसको संतोश नहीं कर सकते हैं और उस राष्टवादी वो खोज में है कि राष्टवादी का अर्थ क्या है रूप रेका क्या है उसमें किस प्रकार से बहुनी चाहिए उसका मैंने एक अलग से संग्षन बना मुलाइम सिंग से करिए वो कभी मोजे नेरू परिवार के लिए आप बोल रहे होंगे, और किसी का नहीं बोल रहे होंगे, और एक दो हमारे विरोधी पार्टी के अंदर के बारे बोल रहे होगे। स्वामी जी, जब भी गांधी नहरू परिवार की बात होती है, उनका कोई बयान आता है, आपकी टिपनी के बिना पूरा नहीं होता। कल सोनिया गांधी जी का एक बयान आया जिसमें उन्होंने कहा कि नहरू को लक्षे बनाकर ये सरकार इतिहास को तोड मरोड के पेश करना चाहती है आप क्या कहेंगे इस बारे में वो देश राष्टरवादी नहीं थे और उन्होंने देश की जो सारे हितों को उसको उन्होंन व्यक्तिगत अपनी इमेज बनाने के लिए उन्होंने थ्याग कर दिया जो उन्होंने कश्मीर का किया अभी एक नया मिनिट्स मिला है मुझे फेबरोरी पचीस उन्हीं सो आटालीस की जहां पटेल नेरू और मांट बैटन मिलकर बात कर रहे हैं कि यह जो यूएन में हम ल को यूएन लेगे हैं उनको सजा मिलनी चाहिए तो यह तो उन्होंने खुद उनकी जिद पर गई थी और दूसरा है चाइना चाइना से दोस्ती करना बुरा नहीं है लेकिन अपनी तैयारी बंद कर दें कि यह कलपना पर कि उनके साथ हमारी भाई-भाई की रिष्टा है व तो मैं समझता हूं कि इस देश में नहरू को कोई नाम लेने के लिए तयान ही होगा और इसी परकार से और भी अनिक रहसी हैं जो अभी बार नहीं आएं तो यह सब मैं जाता हूं उसमें मौजूदा सरकार क्यों ही चक रहे हैं इस बाश फाइल्स हाँ डर रहे हैं इतना इस बहुत साधन माधा सीधा मामला था कि सोनिया गांधी बेटा और उनके कांग्रेस के साथियों ने और फिट रोड़ा और सुमंदोबेश जैसे लोगों ने कंपनी बनाई यह यंग इंडियन और उसमें 76% शेर सोनिया गांधी यह बेटे के थी माने कंपनी उनका था और उन्होंने नैशनल हरेल्ड को हडप किया और नैशनल हरेल्ड के पास तो अजार करोर रुपे की संपत्ति हैं जमीन हैं कई शेरों में बिल्डिंग्स हैं यहां भी बादूर साथ जफर मागी यह सारे सस्ते दाम पर सरकार ने निउस पेपर प्रिंट करने के लिए इन्होंने इसको कंवर्ट करके किराए में दे दी और खुब मौज कर रहे हैं तो यह फ्राइड होने के कारण मैंने चीटिंग ब्रीच कमर्नल ब्रीच ऑफ ट्रस्ट फोर ट्वेंटी यह सारी धारा लगई इसमें आपने फिर बहुत बयान दिये और फिर हुआ कुछ नहीं लगा जिसे आपका जो आपका जो हूमवर्क है वो कहीं कमजोर रहा ने ने यह तो गरोप आपका है पर वो तो आप जेन भीजवाने वाले थे मैं बात जवाब दे रहा हूं मैंने यह मैजिसेट के सामने पेश की थी ग्यारा माई ने पूछताच की बयान ली सब करके समंज जारी की माने प्राइमा फेसी केस बन गया है और आप आरोपी हैं प्राइमा फेसी अब ट्रायल को फेस करना है हमारे जो कानून है उसकी अनुसार उस विदी अनुसार यह हाई कोर्ट में जाकर कहा कि य वो अभी एक साल से चल रही है अभी आंत में आ गई है उसमें भी हमाज जीच जाओंगा और दुबारा वो वापिस मैजिस्टेट के पास जाएगा फिर ट्रायल होगा तो इनको गिरिफसारी होगी और फिर बेल लेना पड़ेगा बेल देंगे तो नहीं मैं नहीं जानता और यह कारवाई तो ही है इसमें तो पका कोई बचने का नहीं है अब मैं एक और ले रहा हूँ क्या इसमें जो अधिकारी जो बदले गए वो भी इसी मामले से जुड़े हुए थे क्या इसमें वो भी खेले हुए थे इसमें कन्फूशन इस बात पहुतिया है मैंने एक तो क्र तरकत उसमें समन्स जारी हो गई अब ट्राइल की बाकी है जो अब हाई कोड के कारण रुका हुआ है दूसरा है मैंने इनफोर्स्मेंट डिरेक्टरेट में कहा कि यह जो पांच लाक रुपे बना के यह कंपनी बनाते हैं यंग इंडियन उसको पांच हजार करोड रुपे के संपती की आसोशियत जैन네les limited को कैसा इनका ये स्वामित्व मिला इसमें एन्फोर्द मनी लॉंडरिंग भुआ है उसके लिए मैंने इंफोर्स्मेंट डाम दिया उसमें डिट्रेट में जो आज हएबी इंडीश्री की सेर्टी है उसको अडिश्नल चार्ज फाइनांस मिनिस्ट्री ने दी थी एंफोर्समेंट डिरेक्टर हो पका कॉंग्रस का अपॉइंट्मेंट यह था फेले उसको जारी रखा इन्होंने और उसने अब इसमें पूरा केस है तो मैंने प्रदानमंति को लिखा है कि यह फूल टाइम डिरेक्टर होना चाहिए यह पार्ट टाइम डिरेक्टर ऐसा बोलता है दूसरा है कि वह डिग विजे का रिष्टिदार है और उसके साथ उसकी बातचीत होती है कांग्रस के अपॉइंट्मे को दिन पहले दिया था उसको रद कर दिया तो अच्छा किया और उसका परिणाम आप देखेंगे कि पुर्मिलेश्च स्वामी जी आपके प्रशंशक और आपके निंदक दोनों मानते हैं कि आप पड़े लिखे आदमी हैं लेकिन संग परिबार से आपकी जो दोस्ती आप का लगाओ एक हिंदू राष्ट्रबादी के रूप में आपको अपने को स्थापित करने का कोशिश यह सब बड़ी लंबी कानी है लेकिन वजह क्या है कि यो हिंदू राष्ट्रबादी पार्टी है और संग्टन है उसने आपको भरोसे के लाइक नहीं समझा कभी उसने आ आपके लाइफ की एक पॉलिटिकल ट्रेजडी है इसको कैसे आप देखते हैं यह तो ट्रेजडी नहीं मैं आनता हूं कहीं लोग हैं जो कभी मेले अमेले भी नहीं हैं उन तो हमसे भी मान बने जैसे जैपरकाष्ट थे या मात्मा गांधी थे इस देश में तो सादू संत त्यागी छों का बड़ा कदर होता है दूसरे देशों जैसा नहीं है दूसरा है कि मुझे रका गया नहीं रखा गया बाहर रखा गया यह तो मुझे क्यों सवाल देना मेरे कोई कमी नहीं हैsom दुनियावर में मानते हैं कि हम योगे वेकती हैं जिन्होंने बार रखा उनसे पूछना चाहिए क्यों क्यों बार दोलन भी तो नहीं कर सके आपने जैप्रकाश का नाम लिया लोहिया का तमाम लोगा आप कोई अंदोलन कारी भी नहीं रहे तुल मिलाकर आपने आपने डिफ जो दृष्टी कोन उसको मैंने बदला पहले जब मैंने शुरू किया तो सोवेट रूस का जो समाजवाद है उसका मैंनो विरोध किया और का कि बाजारी प्रनाली है हमारी देश के लिए सफ़चा आंकिर में सफल हुआ जब मंत्री बना जिस तंदर शेकर का काल तो कम था पर दूसमें मैंने कर दिया फिर नरसी माराओ के कल में मुझे मंत्री पद का दर्जा था और मैं उसमें सफल हुआ चीन के साथ और इसरेल के साथ दोस्ती होनी चाहिए ये भी उस समय बड़ा विरोध होता था उसका भी मैंने कर दिया मैं तो ऐसे गिराने लगा तो जो काम कि वो चमचा जो है राउल गांधी का वो देगा मुझे पर स्वामी जी मेरा जो मुझे तो व्यक्तिकत कह रहा था जैरम रमेश कि मैंने तो कहा है कि आपने ही शुरू किया था ट्रेड रिफॉर्म से मैंने पुस्तक में लिखा है अब लोग उसके एक्स्रैक्ट पढ़के बताते हैं मैंने अभी तक उसका पुस्तक देखा नहीं पूरा पुस्तक देखने के बाद बताओंगा आपको पर स्वामी जी इस पर आपको खुलासा करना चाहिए और मतलब थोड़ा सोच के करना चाहिए कहां आप वित्मंत्री बनने वाले थे कहां आज इस्थिती है कि बाहर से लाए हुए लोग दुबारा लाए हुए लोग पार्टी में सांसत बन गए राजसभा पहुंच गए तो आज उसको आप इतना महत्व दे रहे हैं कि मैं इस पर विशलेशन करूं मैं तो देश बर में दोरा कर रहा हूं मैं तो राम मंदिर के लिए राम सेतु का त इसे ने किया था तो ऐसी चीजों का पबलिक वेरे साथ जहां भी जाता हूं बड़े भीड में सकाब कर ठा होती है तो मेरे लिए जो जो दुरिश्टिक होने वो आप से दालग हैं आप जैसे मैं बाबू ने मनने चाहता हूं मैं तो मैदान में घुमने चाहता वं वहीं मै कर रहा हूँ अभी मैं विदेश होकर आया हूँ साथ 14 शहरों में क्या स्वागत हुआ मेरा तो आप ये कह रहे हैं कि मंत्री बनना या सांसद बनना मेरे लिए कोई महत्व नहीं है मैंने महत्वक का बात नहीं का, मैंने का ना बनना महत्वक का बात नहीं है, बनने से उसके जरीये मैं कुछ करूँगा, और मैंने किया भी, जब संद्शेकर था, मैंने एकनामिक रिफार्म लाई थी, चलिए, राम मंदिर पर आपने बात की, राम मंदिर पर आपका एक बयान बैटी थी वो उसके पहले जो सरकार थी एंडिये की वो सोचते थी हमारे मजॉरिटी नहीं है और अब बनने की अधिक से अधिक संभावना है उन्नीस तक मेरी राए में मंदिर बन जाना चाहिए तो यह डेटलाइन है धंकी है वादा है ए Gradलै तो मैंने आगे कर दी आप तुमें तरह में सोला में बन जाना चाहिए और इसके लिए मृमंदलन करने के लिए तयार उट और इससे क्या यह जो आप इस तरह से बाते करते हैं सौमी जी क्या इसमें पार्टी में आपने बात की प्रदान मंतरी से बात की और लोगों से बात की यह तो मैनिफेस्टों में है इसमें पार्टी में बात करने की क्या जरूत है प्रदान मंतरी से बात करने की क्या जरूत है मैनिफेस्टो पर मैंने तो कि यहीं भी का राम से दुका भी कहा था कि मैं दो साल में उसको सुरक्षित कर दूंगा सुरक्षित हो गया है विजे मेरा आप से दो चोड़े-चोड़े सवाल है एक आप बड़ी करांती कारी सुझाओ दे रहे हैं कि अगर आप वितमंत्री होते तो देश की आ तो उनकी राय है वेदि यह कोई पार्टी का पॉलिसी नहीं ना किसी ने मुझसे कहा है और वो यह कहां कोन लगीर खींच सकता है फिर फिर वो हो जाएगा फिटनस की बात हो जाएगी कौन पार्लिमेंट में बंदामिन से जादा खड़ा होकर भाशन दे सकता है यह भी बा प्रीफिंग में कई लोग ऐसे जो जोटे कबर लगा देते हैं उसका हम कांटरिक्शन भी नहीं कर सकते हैं क्योंकि इस नाट इंपॉर्टन एक राम मंदिर से संबंदे दिये कि मामला सुप्रीम कोर्ट में चल रहा है या तो अपनी आप सरकार से कहिए कि सुप्रीम से अलग जाकर आप ऐसा क्या कर पाएंगे जो 2016 में राम मंदिर का निर्मान शिरू हो जाएगा मैं कहां रहा हूं कि सुप्रीम कोर्ट से अलग से जाओंगा मैं दोनों करूंगा सरकार सरकार ने मुझे का कि को अभी सुप्रीम कोर्ट में पढ़ा कुछ नहीं कर सकता तो मैं एक नया पिटिशन डाला कि वहां जो टारपॉली ने फट गई है वहां शेड टूट रही है पीने के पानी नहीं है वहां चपल रखने के लिए जगा नहीं है आथ में पकड़ के लाना होता है जब पूजा करते हैं और पार्किंग लॉट नहीं है तो अब सुप्रीम कोर्ट ने तो आजेश दे दिया सरकार को कि यह सब करना है और यह मैंने सिर्फ छे माईने में कर आज मैं कहता हूँ सुप्रीम कोर्ट में मैं जरूर जाओंगा और एक पिटिशन फाइल करूंगा कि अब राम मंदिर बनने के लिए आदेश दी जाए क्योंकि यह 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 बाते हैं जिसके अनुसार हमारी यह सारी जो पड़े हुए पिटिशन दें उसको खरीज करनी चाह हिए और मैं तो में जीवन में राजनेतिक उतार चढ़ाव जैसे भी हो लेकिन हिंदुत्व का सिध्धान्त को आपने कभी अपनी कमिट्मेंट को छोड़ा नहीं है अभी कुछ हफतों पहले एक सेंसस का डाटा आया है जिसमें धर्म के आधार पर किसके क्या वो हैं किसकी जनसंख्या उसका जिक्र है उसको लेकर कुछ नेताओं ने जैसे वी एच कॉल हो सकता है देश के लिए और अब देश बर में युनिफॉर्म सिवल कोड जो समान नागरिक संहिता है या तो उसके तरफ कदम बढ़ाया जाए या कम से कम एक कॉमन पॉपुलेशन पॉलिसी जो सभी धर्मों के जो फॉलोवर्स हैं उनको लागू हो ऐसा होना चाहिए क्या आपको लगता है सरकार इस मुद्डे को लेकर कुछ सोच रही है या कोई गंभीरता है? मुझे नहीं पता है सरकार इस पर सोच रही है कि नहीं पर नहीं है और जो तोगड़या नहीं का वो तो पड़े लेके आदमी हैं उसको थोड़ा आप आराम से देखेंगे तो उसकी बात में तर्क है कि फैमिली प्लाइनिंग होगी तो सब पर लागों नहीं चाहिए और आप को आश्चर होगा कि मुसलिम महिलाओं जो मुझे मिलते हैं दर दर वो भी कहते हैं कि आप जबरदस्ती करा कर इसको करा ही है क्योंकि हमारे लिए अच्छा है इसी परकास यह जो सक्सेशन लॉज है या इनिहरिटेंस लॉज है उसमें भी महिलाओं का हल मुसलमानों के करनाक गटना होनी वाली है ऐसा मैं अभी नहीं मानने के तैयार हूँ मैं यह चाहता हूँ कि मुसलमान स्वीकार करें जो आज थेयरी अफ जेनेटिक्स में सिध हो गई है वो है कि उनका पूरवज हिंदू है और उनकी बले उपासना पद्दिती हमसे अलग हो पर उन तो सं मुसलमान की बढ़तीवी संख्या से कोई भैवीत होनी की जरूत नहीं होगी चले एक और बयान आपका है यह सुन लेते हैं देखिए राम मंदिर तो बदना ही है राम सेतु का काम हो गया तोड़ा ही वाकिया है वो निदिन गटकरी को पूचें कप करनेगा निदिन गटकर मैं मिनिस्ट्रीशिप का शबत दूगा दूसा दिन ये काम कर दूगा उन्होंने कह दिया सेतु समद्रम प्राजेक्ट राम सेतु को छुई कि नहीं उन्होंने एलान कर दिया तो सुप्रिम कोर्ट में तो ऐसे में मेरी रोपती लगी भी थी अब हो गया अब बागी एक ही कि अपने अभी अपने बयान में खुद कह दिया उसका अधार क्या आप कह रहे हैं कि गड़करी अमिच्छा से बहतर ये रिका मैंने मैंने को दिया अमिच्छा तो ज्यादा चुनाव पार्टी संगठन इस पर उनका प्राथिविक्ता है और नितिन गटकरी पार्टी आफिस में बैठके लोगों से मिलते थे जो अमिच्छा नहीं करते बहुत कम मिलते हैं हमारी चिठी की भी जवाब नहीं देते तो नितिन तुरंद फोन करके बात करते थे तो इसमें स्टाइल में फरक है एक बुरा दूसरा अच्छा ऐसा म हमारे बहुत पुराने परीचे तो इसलिए मैं उसके लिए उसकी शेतर में मैं बाशन दे रहा था तो इसलिए उसका थोड़ा अच्छा करना जूरूरी था स्वामी एक स्वाल मेरा हो एक होती आप अभी जो भी बात कि आपने आप कभी लगता है कि आप भाजपा में एक्स्ट्रा कंस्ट्टिटूशल पावर है आप जो कहते हैं वोगला उख्याद कि लाइन बन जाये ऐसा करीब करिब हो जाता है जैसे आपartet दे चाइना की नीट कर आपने नीती पर टिपनी की थी तो आपको लगता है कि विदेश नीती जो अभी प्रधान मंत्री चला रहा है उसमें कुछ तब्दिली आनी चाहिए यहां पर लगता है कि यह दस साल यूपिय के उने के कारण आप लोगतंत्री अप डल क्या होता यह आपके समझ से बार हो गई है क्योंकि लोगतंत्र पार्टी में लोगों को आइडियाज यानि अपने विचारों को बताने के लिए आउशकता है और दूसरे देशों में आप फिल कह सकते हैं यह ठीक नहीं है अभी तो जो तो जो भी बात मैं कह रहा हूं उसकी मूल बात मैनिफस्टों में है और लंबे तौर तर पार्टी की सिधानत रहिए चाइना के साथ मितरता करनी चाहिए पर उन्तो इसी समय अपनी डिफेंस पर कभी डिल नहीं देनी नहीं किया था जब मौराजी देसाइव प्राइम मिनिस्टर थे और उस कारण से मैं काईलाश मांसरों का रास्ता भी खुला सका अभी तो दूसरा रास्ता खुला यह भी उसी समय तैव हुआ था तो इसलिए मैं कहता हूं कि मैं कभी पार्टी के बार नहीं जाता हूं और जरूर पार्टी की बात को मैं सपस्टता से रखता हूं जो दूसरे नहीं लगते हैं तो लगता है कि मैं अलग से जा रहा हूं और यह जो आप भी आपने कहा कि जो वरतमान अध्यक्षे हैं वो आपकी चिठी का जवाब नहीं देते हैं मिलते नहीं है तो उनका स्टाइल बनानी या चुनाव लड़नी उसमें व्यवस्ता में उसका कोई मुकाबला ही नहीं है तो इसलिए उनका स्टाइल दूसरा है पर किया अध्यक्ष को ऐसा नहीं होना चाहिए कि कम से कम महतुपूर्ण लोगों को यह ने लगए कि मेरी चिठी का जवाब नहीं दिया अब हो नहीं है हिंदी का मैं कर सकता हूँ आगे करूँगा वैसे गूगल से तो आजकल बहुत असान होगे है हिंदी में बिल्कुल सही बार एक जो नए चीज में आप दिखाई दे रहे हैं वो आप एक लॉयर की भूमिका में दिखाई दे जाते हैं बिल्कुल और आप बार बार रिधार जाकर डिफेंड कर रहे हैं इस पर काफी अलोचना भी होते नहीं के लिए vais। आसराम को जेल में डालने के कारण है कि उन्होंने धर्म परिवर्तन पर उन्होंने डटके विरोध किया कई लोगों का दुबारा उन्होंने घरवापसी के पर स्वामी जा आप मान रहें कि उसमें जो कई गवाँ हैं वो मारे जा रहे हैं एक के बाद एक मारे जा रहे हैं लोग एक ही तरीके से मारे जा रहे हैं और मतलब बहुत ही ऐसा केस है जिस पर इतना ज्यादा लोगों की निगा है फिर आप क्यूं जाते हैं इसी जगह है ये स्वामी क्यूं नहीं लोगों को समझने हैं तो अपना मन टेलिविशन देखके बजाता नहीं हूं बिल्कुल नहीं मैं रेकॉर्ड को देखता हूं अब ये रेप केस कहते हैं जोदपूर में मैंने फायर देखा वहां पुलीस ने साफ लिखा कि इस नो रेप और दिली पुलीस ने तो लोगनायक जैपरकाश नारायन हॉस्पिटल में रिपोर्ट लिया है कि एक स्क्रैच भी नहीं है तो अब बाकी केस क्या है उसमें कि ये 18 साल से कम लड़की है और उसने बयान दिया कि इन्होंने मेरे उपर हाथ लगाई और पासको जो नया कानून बनी है उसके अनुसार जो 18 साल से कम लड़की है उसके बयान को सही मान करके केस चलाना होता है उसमें जो विटनेसे थे सुप्रीम कोट ने मुझे कहा कि छे विटनेसे हैं ये मटिरियल विटनेसे हैं इनका पूरा पूछता छोड़ी के बाद आप बेल के लिए अपलाई कर सकते हैं ये छेओं का छे जिंदा है पूरा उनके बेयान हो गई है तो कौन कहां मर रहा है किस की बिटनेस लिस्ट में है ये तो टेलीविशन में मुझे दिखाई पड़ता है जब मैं कागद में देखता हूं उनका नाम नहीं दिखता तो आपको लग़ा है कि कुछ नहीं होता है जो देखते होंगे वो ऐसे लोग हैं जो अखल मंद से कर रहे हैं सबसे पहले तो आपने कहा कि आपको क्लियर संकेत दिया गेता चुनाओ के पहले कि आप मंत्री बनेंगे इससे एक चीज थावित होता है मैं नहीं बनना चाहिए मंदर जो है वो प्रधान मंदर का प्रेरोगेटिव होता है इसलिए मैं विरोग नहीं कर रहा है कि जो भीजेपी है उसको एक कोई रिमोट कंट्रोल चलाता है और आपका इसलिए नहीं चला क्योंकि प्रदान मंत्री उस रिमोट कंट्रोल को वीटो कर गए। पहला सवाल यह था। दूसरा सवाल यह कि पहले सवाल का जवाब ले लेते हैं। बट उसको कोई हुकम नहीं दे सकता। आप क्या कि रहें कि वो दोस्तों के दोस्त हैं। दोस्तों का दोस्त है। मेरा तो उनसे परीचे बहुत पुराना है। परन तो ऐसा कोई मैंनी के सब्सक्राइब कर दोस्तों का दोस्तों होना राजनीती में ठीक नहीं है। कभी ठीक कभी नहीं ठीक है, कभी दोस्तों के साथ अन्याय होगा तो उसके लिए खड़ा होना चाहिए, कि मैं खड़ा होंगा तो मेरा राजनितिक करियर बिगड़ जाएगा उसमें भाग जाना, वो कांग्रस में बहुत होता है, यहां तो दूसरा है, उसमें मैं विवरन देने वाला मैं जानता हूं, आरेसेस बोलता है अपनी बात, वो सुनें तो ठीक है, नहीं सुनें, यह सब अपनी लोग हैं, सारे प्रचारत कर रहने वाले लोग हैं, तो आदेश देने के लिए नौबत चब आईगी, जब कोई ऐसा घ्रनापूर्ण घटना हो जाएगा, जैसे अड़ जाकर महुंद बागुतकूर्ण को पद से उतारना पड़ा, लेकिन ऐसे तो बहुत रेर होता है, आरेसेस जरूर कहती है कि ऐसा होना चाहिए, ऐसा होना चाहिए, पर ना हो, तो मैंने कभी नहीं देखा, आरेसेस ने कहा कि हम कुछ कदम उठाएंगे. मेरा दूसरा सवाल, आपके दूसरे टार्गेट के है, के उप्रती है, जो जिसको आपने बहुत टार्गेट किया है, तामिलाडो के चीफ मिनिस्टर जैल अलिता के बारे में, उसके बारे में बिलकुल बात नहीं हुई, पिछले साल जब उनको कन्विक्ट किया गया था, तब एक तरसे माना जारा था कि तामिलाडो की राजनीती जो एक चर्निंग के प्रोसेस में एक नई राजनीती उभर के आएगी, लेकिन साल भर के अंतर पूरा पासा पलट गया, भारती है जनता पाटी को माना जारा था कि अच्छी एंट्री पॉइंट मिली तामिलाडो लेकिन लगता है कि क्या आपकी पार्टी बिल्कुल बैक तो स्क्वेर वन होगी और जायलेटा जादा मजबूत होकर मुख्य मंत्री की तोर पे लोटके आई है जारता मजबूत तो नहीं हुई है लेकिन जो बारते जनता पाटी की जो मौल बनाई नर्दमोडी की मीटिंग्स के कारण और यह जो नया तबका तमिलाडू में आया है जो राष्टवाद विचारों का है कि हम हिंदुस्तान का हिस्सा है हम तमिल फर्स्ट नहीं हैं हम इं हमारे वहां के लोग एक संखेन विचारों के कारण एक नरुमाइंडेट के कारण और एक कास्ट अप्रोच के कारण हम उसको खो बैटे हैं पन्तु उसको कभी भी वापिस ला सकते हैं से थोड़ी गलती हुई थी सेंट्रल गलिशिक ने तमिल नादू के सही लीडिशिप अभी तक पैचान नहीं पाई है यह एडियम के डियम के बिना हां कोई तीसरा विकल्प बीजेप कर रूप में तमिल नादू में उबरने का उमीद है आपका यूंकि जैनलिता का अभी उबरने की बिमार के वास्ते औरनों पार्टी स्थिति कैसे हैं बीजेपी के क्या स्थिति है यह बात तो सही है कि दोनों अब पब्लिक उन से हटने चाती है परन्तु वो कुछ दिखाई नहीं बढ़ रहा है और उसके लिए बीजेपी के लिए बहुत अच्छा भूमिका बननी है परन तो बीजेपी के जो हमारी स्टेट उनिट है वो तो किसी यही जुड़ किसी से बड़े यानि DMK से जुड़ जाओ या ADMK से जुड़ जाओ उस में उस मनशा में हैं उस में से हम कभी आगे नी बढ़ सकते तो आप जाके स्टेट उनिट को क्योँ निट देखो मुझे देदे, मैं पूछने वाला नहीं हूँ पर तो मुझे दे देदे, मैं जाके वहां बैट जाओगा पर मुझसे कोई जाने पैचाने वाले BJP में तम्लाडू में है नहीं पर आप यह बताएं कि पर नहीं पा रहाएं आप इतनी तीकी बाते करते हैं प्रधानमंत्री जाते हैं तो चाय भी पीते हैं मिलके भी आते हैं मुख्योंं मंत्री से फिर बढ़ाई भी देते हैं तो कैसे गड़बंदन तो नहीं है ना पार्टी के गड़बंदन होता तो मैं इसी तिकी बात नहीं करूँगा पर तो बृष्टाचार उसने किया है मैं हूं कम्प्लेइनट और अब सुप्रीम कोट के जरिये उनको दुबारा जेल भेज देंग तो उसमें पार्टी का तो सवाल ही नहीं अब नर्णमोडी उनके पुरानी परिच्छे रिष्टे हैं और वो जाएंगे तो निश्चित तोर पर उनके घर में जाकर चाय पीएंगे मैं भी जैलितों को अच्छा जानता हूं कभी अच्छी बहुत अच्छी दोस्ती होती है कभी बिगड़ जाती है बहुत अभी बिगड़ी वी इस्तिती है हो सकता कल दुबारा हम दोस्ती कर लें लेकिन यही बात है कि जब वो करप्ट आप कहरें करप्ट है वो लेकिन जब आपकी इतनी दातों काटी दोस्ती थी तब क्या वो करप्ट नहीं थी करप्ट थी मैंन केस भी डाला उसके उसी समय डाला था जब मेरे गड़ बंदन था जी पूची जो आप कह रहे हैं उससे दो चीजें मुझे समझ में आती है कि एक जो आपकी निस्ठा है बीजेपी में वो नरेंद्र मोदी के साथ है और दूसरा हिंदुवादी होने के कारण आप संग परिव कि दोस्ती भी है आप इनको जेल भेजना चाहते हैं तो यह टेंचान आप किसको दे रहा है जलने प्रदान मंदुरि नडाइंद्र मोदीस मुझे नड़्य प्रदान मंधिने नरेंद्र मोडी के दूक playful एंवाजितो तो जैलिता सोचती थी आप उसको लिए जितो का दिमा लिखा था मेरा विरोध करते हुए कि मेरा पालिसी सब इने तमलानु में लोग मांते नहीं है लेकिन वो चला नहीं है तो लोग तंत्रिय पार्टी का रूप रेखा इतना सीमित मत बांदी है हम लोगों को छूट होती है हमारे कई कार्योगताओं का लग लग गाय होती है तो तो हम उस एक अंग को रेप्रेसेंट करते हैं, आंखिर में सब एक हो जाएगे, इसमें कोई दोराई नहीं है, तो इसलिए कोई प्राबलम नहीं है, ना मरंदमोडी को, ना मुझे को, हाँ, घडबंदन होता जैलता के साथ, फिर मैं करता तो कष्ट होता, स्वामी जी, एक औ और एक और आपने जो बात अभी हाली में कही खास तर पर पाकिस्तान के बारे में, वो सुन लेते हैं, बड़ा उस पर बड़ा बड़ी गर्मी है, जान तो हुआ है, अब आज पाकिस्तान का वो जो फ्रस्टेशन का जो दर्द है, उसको भी एक्त कर रहे हैं, क्योंकि वो हिंद्रस्तान का तो मुकापला कर नहीं सकते हैं, और युद्ध तो हम करने वाली नहीं हैं, पर उन्तु वो करेंगे तो उनका पिछले बार दो टुक्रा किया, इस बार चाल टुक्रा कर देंगे, जो अभी आपके बयान से ये पता लगता है, आप एक जंग के लिए करेंगे, पिछले बार आकरमेंट किया, दो टुक्रा किया, तो ये तो उत्साइद करती हैं हमारी लोगों को, और लोग पसंद करते हैं, समझते हैं कि कई लोग थोड़ा मयूश थे, कि हम लोग थोड़ा फीका पड़ गए हैं पाकिस्तान के बारे, अब हमारी जैसे बयान से लोग हमारी कारिकरता बड़े उत्सुक हैं, आप उत्सुक्ता के लिए शायद आपने एक और बयान भी दिया हुआ है, देखिए यह वाला अगला बयान यह जो कानून बनी थी क्रिमिनल डेफिमेशन का, यह तो अठारा सो साथ में बनी थी, अंग्रेजों ने बनाई थी, यहां हमारी देश की जो देशबक्त लोग हैं, उनका मूँ बंद करने के लिए, और जेल बेज देंगे, उस से एक संकोज पैदा होता है कि भई, हम क्यो अपमान होती है किसी की शब्दों से, उस के लिए कोई क्रिमिनल, कोई आक्शन नहीं होना चाहिए, हाँ, सिविल सूट हो सकती है, मूँ अफजा मांग सकते हैं, मैं कहता हूं कि यह पार्टी का सवाल नहीं बन सकता, यह तो समाज का सवाल है, समाज में लोग तंत्रिय मैं शुरू में कहा रहा था कि आप एकदम अनूठे हैं, एकदम अलग दिखाई देते हैं। और रहा हारने वाले हैं उसमें। और 66 A B जो इंटरनेट का वामला था उसमें भी हार गए थे। तो ऐसे ही जो अग्रेजों की बनाई हुई कानून को हम समर्थन करना यह तो मेरे साथ गलत है। तो यह तो मैंने प्रदानमेंदी को चिठी लिक कर के भी बता दी। और कि ऐ कहती है उस पर पहले पार्टी का फैसला हो। पार्टी फैसला ही नहीं करती है किसी बात पर तो मुझे तो चूट होता है बोलने के लिए और पार्टी का मन बनाने के लिए। स्वामी जी जो आपको जानते हैं आपने देख वो तब से अमर्जंसी में खास तर पर जिस तरह से आपने काम किया और जिस तरह से एक उच्छाल भी आया आपकी पूरे। पिछले दिनों अडवानी जी ने कहा कि हालत ऐसी बनने के अमर्जंसी दुबारा लग सकती है। क्या आप इस से सहमत हैं क्या इस तरह की बात सही है। मुझे नहीं पता है कि कि संदर्ब में अडवानी जीनी ये बात की थी या आप लोगों ने उसको तोल मरोड के पेश किया है। सवाल यह है कि देश में लोगतंत्र ऐसा चीज है जिसका सदा के लिए हम लोगों की रक्षा करनी होती है। और निष्टित तोर पर आज जो पाटियों की हालत है अनेक जगाओं में। उन मुलायम सिंग की पाटियों नमायवाती की हो या कांगरस की हो उसमें तो कोई लोगतंत्रे नहीं है। बीजेपी में क्योंकि अनेक संगठन है एक तो बीजेपी खुद है फिर आरेसेस है विश्वंद परिश्द है यह सारे होने के कारण इनका जो महल बनता है वो सबसे ज़्यादा लोगतंत्रे बनता है। तो आब मैं उसका सबूत हुँ कि मैं बात कहता हूं जो दूसरे पार्टी में ना कभी नहीं सकता हूं … और यह बदापन है और हमारी पार्टी की, कि यह सब अज़स्ट करते है। हाँ मैंने भी पश्ट कर दिया कि पार्टी कोई फ्रस्ताव पास करेगी तो मैं उसको उसके अनुसार चलूँगा पर तो जब तक नहीं है तो मुझे अधिकार है मन बनाने के लिए यह एक आखरी बयान है आप बहुत बयान देते हैं इसलिए हमारे शो में बहुत सारे बयान है एक आखरी बयाने ये भी एक बर सुनी है वो तो नक्सलाइट लोग है उनको तो निकाल देना चाहिए एफ्टी आई आई से और हम लोग थोड़ा इतना धील देना अनावशक है सरकार कोई भी ट्राइब करें पर तो यह आजिटेशन यह रोकेंगे नहीं क्योंकि उनको को पता है कि यह आये थे एफ्टी आये जबेस मना करके तो मैं तो समझता हूं सबको निकाल देना चाहिए और और अफ्टी आया को बंद कर देना चाहिए यह दी काम नहीं चल सकता कि आपको किसी को डा हुआ को बोलते हैं तो नगसलिये आपका एकदम बिल्कूल स्टैंप लगा देते हैं अप слож को नहीं कहता हूं आपको तो नहीं कहा मैंने आ हिर सुकरी यह कहता हूं कि देश में यह पिछले 10 साल में एक मंशा पैदा गई गई थी हमारे जो अंग्रेजी पढ़ने वाले लोग हैं, अंग्रेजी में पढ़े वाये लोग हैं, कि वो नक्सलाइट प्रेमी बन गए है, और उनका नक्सलाइट नहीताओं का तो एक ही अउदेश है, कि किसी तरीकों को सब को समाज से तो अलग कर दें, तो यह FTII की जो अइजिटेशन है, वो क्या है कि चेर्मन उनके वोट के बिना नहीं बन सकता, I'm sorry वो नहीं हो सकता, कि अब धियारती तै करेंग चेर्मन कौन होगा, यह तो हमारी अधिकार है, पहले कभी नहीं हुगा ऐसा, तो आप चाहते हैं कि सब को बाहर निकाल दें, यदि वो क् कि बिहार में चुनाव होने वाले हैं, गोश्णा हो गई है, आपके बहुत जानने वाले लोग भी लड़ रहे हैं दोनों तरफ से, आपको क्या लगता है कि क्या आपने अनुमान लगा है, क्या होगा बिहार में? हम भारी बहुमत से जीतेंगे. प्रेस कॉनफेरंस में हमारे खास مहां सुपरैमन निम्स सौमी खुलकर सवालों का जवाब दे रहे हैं, लेकिन ये दौर रैपिड फायर का है, देखना हैं वो कितने सवालों का जवाब दे पाते हैं. सौमी जी, पांच सवाल मैं आपसे पूच रहा हूँ, हर सवाल के आपको चुनना है, आप चाहें तो सवाल छोड सकते हैं, और पांच में से तीन जवाब सही देंगे, तो ये ABP News की तरफ से एक गिफ्ट है आपके लिए, शुरू करें, तो पहला सवाल, आपको क्या लगता है कि आपके राजनेतिक जीवन की सबसे बड़ी भूल क्या थी? ए, शुरुवाती दिनों में जिस तरह से आपने वाजपई जी पर हमले किये, या दूसरा, आपने जो सोनिया और जैलेलिता की टी पार्टी की, इन दोनों में से सबसे बड़ी आपकी राजनेतिक भूल क्या थी जीवन क्या दोनों भूल नहीं थी, और वाजपई से हमारी ज्यादा बड़ी भूल क्या थी इनमें से? दोनों में भूल नहीं है, तो ज्यादा भूल कैसे बोल सके हैं बात इन में से क्या थी यह? दोनों सही बात थे मैं विपक्ष में था और मुझे सरकार को गिराना था ये मेरा करतवे था और सरकार मेरी अनुकुल काम नी कर रही थी जो पॉलिसी जाए थी तोसको में गिरा दिया तो स्वामी जी, जिस फ़ॉर्मेट में हें, आप उस फॉर्मेट में जवाब नहीं दे रहे हैं, तो इसको मैं छोड़कागा. क्या दुचु कुछ दोजु कोई होुए है? तुरॉटा पड़ें गया होने वाली है? या politician? मैं दोनों हूँ. बहतर क्या है आप दोनों में से? मैं तो फिर मुझे टमाटर पसंद है या प्याज पसंद है तो मैं कैसा कहूंगा कि कौन सा ज्यादा पसंद है? दोनों बराबर पसंद है. वैसे ये भी दोनों बराबर है. मैं श्रेष्ट राजनीतिग्या हूँ जो सिधानतिक तरीके से सबसे श्रेष्ट हो. चलिए ये भी आप फॉर्मेट में जवाब ने दे रहें. तीन और सवाल है आपसे. तीसरा सवाल है. आप बहतर प्रधान मंत्री किसको मानते हैं? अटल विहारी वाजपे को या नरेंदर मोधी को? नरेंदर मोधी की समय अभी सि और इसलिए इन दोनों का तुलना करना गरत है. जो पूरा टर्म गया है उनका पूछाएंगे तो मैं बता दूना. तो आप सीधे नहीं आ रहे हैं? क्यों नहीं? मैं आपके ट्रैप में तो आने वाला नहीं हूँ. अगर वाजपेई जी के पहले 15-16 महीने देखें, मोधी तो उस हिसाब से आपको कौन बहतर लग रहे हैं? मैं तो नरंद मोडी को ज्यादा अच्छा जानता हूं, तो इसलिए मैं नरंद मोडी को ज्यादा अच्छा समझूगा. चलिए, यह आपने एक तो जवाब दिया. आपको क्या लगता है कि BJP के बहतर अध्यक्ष कौन रहे नितिन गटकरी या अमिच्छा? अब यह भी वही संत्रा और टमाटर का सवाल है. नहीं, दोनों पार्टी अध्यक्ष हैं. नहीं, पार्टी अध्यक्ष हैं, पर अलग-अलग आयाम में वो सक्षम हैं. तो मैं इसको इनको कंपेर नहीं कर सकता. यह सवाल मैं जबाद नहीं हैं, तो केंडर में मंतरी? अब वो मैं नहीं जाता हूँ, वो मेरा प्रारवदाक का सवाल है. अब अगना राजपाल कि थैई घपता है? क्यों आपको लगता है कि राजपाल के पद का महत वह नहीं मैं तो करमयोगी हूँ मैं कहां जाकर वहां बैट के लंच और डिनर कहूंगा यही माल में रहकर यह तो हमारा काम नहीं है मुझे तो वैसे राजपाल के लिए तो आफर हो गया है मैंने ना कह दिया है अच्छा यह चुनाफ के बाद आफर हुआ हाँ हाँ अभी फिलाल चार माईने पहले और एक ब्रिक्स बैंक का भी दिया आफर दिया था वो जो चाइना में उसको भी मैंने ना कह दिया तो यह इसके पीछे क्या मतलब क्या है मैं यह हूँ कि मैं तो सक्रिया होता हूँ ना मैदान का मैं विचारों का है यह सारी बंद हो जाएंगे मैं विचार अपना व्यक्त कर नहीं सकूंगा हाँ मंत्री गद्बाने तो खर्यानविद कर सकता हूँ विचारों का क्रेंद्वित करने के लिए मुझे मुझे मुखा मिलेगा बट ये जो राजपाल है या एमबैसडर है या ब्रिक्स बैंक का प्रिजिडेंट है ये तो मैं नहीं कर सकता तो पर इसमें आप स्वामजी आप तो मतलब बड़ा अच्छा पढ़ते हैं राजनीति को आप इसमें इशारा नहीं पढ़ रहे है कि आप से पहले का ब्रिक्स चले जाएए फिर का राजपाल चले जाएए तो आपको कोई धकेल रहा है क्या या हटाना चाह रहा है क्या डख पर अगर ऐसा आपको लगता है कि शुरू से हो रहा है तो क्या आपको मालूम है कि पार्टी में कौन से लोग हैं जो इस तरह से चाहते हैं कि सुबरामनियम स्वामी हटें यहां से जाएं कि जानता हूं उन तो सफल नहीं होंगे क्योंकि जो लोग मुझे सपोर्ट कर रहे हैं जो मैरे मुझे उचाहित कर रहा है वो दस और एक के बदावर है उस पर कर क्यों रहें क्या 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 परेशानी है लोगों को क्या टेंशन देते हैं अप उनको हमारे हिंद। अ कमदोरी है इरशा होती है कभी डर होती है कभी यह मेरे बुरी नजर मेरे तरफ लगाएंगे यह भी लोग समझते हैं कई लोगो को कई चीजें च्छिपानी की होती है वो समझते हैं कि मैं कहीना दोंटूंगा पर आप नरिन मूदी को आप इतने दिनों से जानते हैं कोटब से जानते हैं जब आप एक बहुत बड़े स्टार थे अमर्जनसी में, तो क्या आप उन से बात नहीं करते हैं? क्या बात करने, मैं तो इस पर देने बात करूगा, वो तो मुझे अच्छी तरह जानते हैं, नहीं कर रहे हैं, तो कोई विवश्टता है, उस विवश्टता के मैं क्यों विशलेशन करूँ, ना गरो मुझे क्या जाता है, मेरे तो कोई निखान नी होता इससे, हाँ हो सकता है कि वो जो बाबू की संसार है, उसमें पद के बिना किसी को महत्व नहीं मिलता है, पर उन्तो हमारे संस्कृति है, हिंदू संस्कृति, कि जिसके पास कोई पद नहीं है, कोई धन नहीं है, कोई शस्त्र नहीं है, वही सबसे महान होता है, पर मैं अगर, प्राइम मिनिस्टर और आपने क्या कहा मैंने चोड़ा काम है मैं नहीं लूगा मैं हर्वर्ट छोड़के आया हूं मैं इसके लिए नहीं आया पर सौमीची एक बात आप नहीं देख रहे हैं कि सब इतनी कोशिश कर रहे हैं अगर आप सरकार में रहते तो सक्षम तरीके से और अच्छे काम कर सकते थे उसका तो एक तरीके से आप सोचें तो नुकसान होता है अगर आप यहां होते काम करते देश का भला होता आप उस तरफ आप नहीं सोचते उसके लिए इसलिए आपको को नहीं लगता कि आपको कम से कम वहां लगना असरी कारण नहीं पता है पर तो मैं अनुमान लगा सकता हूं कई लोग समझते हैं कि इसको हजम करना मुश्किल है कई गला में अटक जाएगा तो क्या करूंगा यह भी प्राब्लम है तो बात वही हैं जो बार के लोग कहते हैं गिर्णा में मैं कर रहा हूँ, मैं तो अनरंद मोरी को आज भी सपोर्ट कर रहा हूँ सब जगा, अभी अमेरिका गया था, सब लोग बड़े नाराज थे हैं उससे, क्योंकि दाला धन नहीं आया, ये नहीं आया, वो नहीं आया, मैंने उनको डिफेंट किया, तो आपको अभ अभी सवालों के तो जवाब नहीं दिये, लेकिन आप हमारे साथ आए, और बहुत बेभाकी से आपने बात की, इसमें क्या कैश है, देखिएगा खोल के, ब्लैक मनी नहीं है, प्रेस कॉन्फरेंस में आज के महमान सुबरमनिम स्वामी अगले हफते, हमारे साथ होंगे एक और खास मेमान तब तक देखते रहिए, एबी पी न्यूज, भन्यवादी